हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Parwez home plan में। और आज हम सब देख रहे हैं आज का हमारा ये बेहतरीन सा घर का नक्शा, जो हमारे एक फ्रेंड है उन्होंने कमेंट किया था कि उनके लिए एक घर का नक्शा बना दें। जी हाँ फ्रेंड्स, ये चार बेडरूम के साथ गांव के हिसाब से बनाया हुआ है और हम आज आपके साथ इसके बारे में डिस्कस करेंगे और हम जानेंगे घर के मॉडल के बारे में और जानेंगे रूम के बारे में कि रूम की साइज़ क्या क्या है फ्रेंड्स। और इस घर की जो लंबाई है वो पचास फीट है और इसकी चौड़ाई जो है छब्बीस फीट छः इंच है। ओके फ्रेंड्स फ्रेंड्स वीडियो के अंत तक बने रहे और हो सके तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। अगर फ्रेंड्स आपको भी घर बनाना है तो आप अपने ज़मीन की डिटेल कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके हिसाब से वीडियो बना दूंगा। तो जैसे कि फ्रेंड्स ये हमारा गांव के हिसाब से चार बेडरूम का नक्शा देख रहे हैं, तो चलिए अब हम इसे 3d के हिसाब से रूम के डिटेल को समझें। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स ये हमारा फ्रंट है और ये ज़मीन लेवल से ग्राउंड लेवल दो फीट हाइट पे रखी गई है और इसके लिए फ्रेंड्स स्टेयर बनाया गया है। स्टेयर तीन स्टेप में बनी हुई है और इसकी साइज छः इंच छः इंच है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इसी स्टेयर से चढ़ के हम पोर्च में आएंगे जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। और पोर्च की डिज़ाइन जो है कुछ मैंने इस प्रकार रखी है जो देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। फ्रंट में कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है और नीचे फ्रेंड्स रेलिंग दिया हुआ है जो तीन तरफ से रेलिंग है और साइड से फ्रेंड्स स्टेयर है, इधर से हमारा मेन एंट्री होगा फ्रेंड्स। और इसकी मैंने जो चौड़ाई रखी हुई है वो तेरह फीट है और फ्रेंड्स इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो दस फीट है फ्रेंड्स। और यहाँ हमारे घर के लिए मेन डोर है जिसकी चौड़ाई फ्रेंड्स मैंने पाँच फीट रखी हुई है और इधर सेंटर होके हम आएंगे यहाँ पे फ्रेंड्स। इसको सीढ़ी घर कह सकते हैं और इसमें काफ़ी स्पेस और इसमें बाइक वगैरह पार्क कर सकते हैं नीचे फ्रेंड। इसकी चौड़ाई जो है बारह फीट छः इंच है और इसकी लंबाई दस फीट है और यहाँ से हमारे हॉल के लिए डोर है, इसी डोर से एंटर होकर हम हॉल एरिया में आएंगे। और इसकी साइज़ काफ़ी बड़ी है फ्रेंड्स और इसकी जो चौड़ाई है वो सोलह फीट है और इसकी जो लंबाई है फ्रेंड्स चौदह फीट है। ये काफ़ी बड़ा है, इसमें आप डाइनिंग सेट लगा खाना वगैरह खा सकते हैं फ्रेंड्स। और ये सामने ही मैंने किचन रखा हुआ है जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। और इसके वेंटिलेशन के लिए पीछे एक विंडो दिया हुआ है फ्रेंड्स और ये ओपन किचन है फ्रेंड्स। इसकी जो मैंने लंबाई रखी है वो नौ फीट है और इसकी चौड़ाई जो है वो भी नौ फीट है और इसका जो गेट रहेगा ये यू शेप में रहेगा जो खुला रहेगा फ्रेंड्स, जो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और ये हमारा बगल में जो रूम है फ्रेंड्स, इसकी जो साइज़ मैंने रखी है इसकी चौड़ाई जो है बारह फीट छः इंच और लंबाई जो है तेरह फीट है। और फ्रेंड्स इसके वेंटिलेशन के लिए दो विंडो रखा हुआ है जो एक फ्रंट में है और एक साइड में है। और फ्रेंड्स अब आते हैं आगे, ये हमारा पैसेज है, इसकी चौड़ाई जो मैंने रखी है वो पाँच फीट है फ्रेंड्स। और यहीं पे हमारा एक रूम है जिसका डोर फ्रेंड्स यहाँ पे है फ्रेंड्स। इस रूम की लंबाई जो रखी है मैंने तेरह फीट रखी है और इसकी चौड़ाई जो है बारह फीट छः इंच है और इसके वेंटिलेशन के लिए एक विंडो रखा हुआ है फ्रेंड्स। अब चलते हैं इसके बगल वाले रूम में। इस बगल वाले रूम का जो डोर है यहाँ पे है फ्रेंड्स और इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो भी सेम सेम तेरह फीट ही है और इसकी चौड़ाई जो है वो सेम सेम बारह फीट छः इंच है। और इसके वेंटिलेशन के लिए दो दो विंडो रखा हुआ है जो कि एक साइड में है और एक पीछे है फ्रेंड्स।
अब आते हैं फ्रेंड्स, बगल में एक और रूम है जिसका डोर यहाँ से है और इसकी जो मैंने साइज़ रखी है, इसकी चौड़ाई जो है फ्रेंड्स बारह फीट छः इंच है और इसकी जो लंबाई है फ्रेंड्स वो दस फीट है। ओके फ्रेंड्स, और इसके वेंटिलेशन के लिए मैंने दो दो विंडो रखा हुआ है, एक साइड में विंडो है और एक पीछे विंडो है। फ्रेंड्स अब चलते हैं टॉयलेट एंड बाथ की ओर। मैंने इसमें दो दो कॉमन टॉयलेट रखा हुआ है जो कि एक गेस्ट वगैरह के लिए यूज होगा और एक फैमिली के लिए यूज होगा फ्रेंड्स। और इसके लिए डोर मैंने पैसेज से दिया हुआ है फ्रेंड्स। और इसकी चौड़ाई जो मैंने रखी है वो सात फीट छः इंच है और इसकी जो लंबाई है वो छः फीट छः इंच है फ्रेंड्स। और इसके वेंटिलेशन के लिए पीछे एक विंडो रखा हुआ है। ओके फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं दूसरे बाथरूम टॉयलेट की ओर। और इसकी जो डोर है मैंने हॉल की तरफ से रखी हुई है फ्रेंड्स, और इसकी भी साइज़ सेम ही है। इसकी जो लंबाई है सात फीट छः इंच और इसकी चौड़ाई है छः फीट छः इंच। ओके फ्रेंड्स, और यहाँ पे मैंने बाहर ही एक वॉश बेसिन दिया हुआ है जिससे डाइनिंग सेट पे खाना वगैरह खा के वहाँ पे हाथ धो सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये हमारा ग्राउंड फ्लोर पूरा कंप्लीट हो गया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं छत की ओर। इसी स्टेयर से चढ़ के हम छत पे आएंगे। फ्रेंड्स अब हम छत पे आ गए और कुछ इस प्रकार से हमारा छत देखने को मिलेगा और हम यहीं से एंट्री करके छत पे आएंगे। छत देखने में काफ़ी बड़ा है फ्रेंड्स, और इसमें मैंने तीन साइड से तीन फीट का रेलिंग दिया हुआ है जो कि ईंट के दीवार का ही है। और फ्रंट से कुछ इस प्रकार से डिज़ाइन दिया हुआ है जो कि हमारे घर की खूबसूरती और बढ़ा रही है फ्रेंड्स। ये देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। आज का हमारा वीडियो समाप्त हो गया। आई होप आपको पूरा समझ में आया होगा। अगर आपको भी ऐसा घर बनवाना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, अपने घर की, अपने ज़मीन की साइज़ मेंशन कर सकते हैं फ्रेंड्स। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन में ऑल दबा दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। ओके फ्रेंड्स, अब मिलते हैं कल फिर इसी टाइम में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay bye.